नमस्कार, सत श्री अकाल, वणक्कम। मैं आपका भाई विवान स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel the Adhiraj classes पे। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक COMMON DISEASE, सामान्य रोग। अगर आप अपना KVS prt का सिलेबस देखेंगे तो COMMON DISEASE, डेफिशिएंसी DISEASE और उनकी प्रिवेंशन के लिए हमें क्या करना चाहिए, ये आपके सिलेबस में दिया है। आप मेरे YouTube चैनल पे जाके मैंने डिटेल में सिलेबस को डिस्कस किया है, आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं उनके लिए बता दूं कि मैं केंद्रीय विद्यालय में primary teacher हूं और आज थोड़ा सा बिजी था, टाइम नहीं मिल पा रहा था किसी व्यस्तता के कारण, बट जैसा कि कमिटमेंट है, मैंने आपसे कमिट किया है कि मैं आपको kvs prt का पूरा सिलेबस कराऊंगा। ठीक है, आपको कोई भी कोर्स, कोई भी आपको पेड कोर्स खरीदने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, पूरा सिलेबस मैं आपसे डिस्कस करूंगा, सारा चीज़ आपको मैं पढ़ाऊंगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो को। और गाइज, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। ठीक है, COMMON DISEASE की अगर हम बात करें, सामान्य रोग की, तो इससे पहले की वीडियो में मैंने डिस्कस किया था इन्फेक्शियस DISEASE, यानी कि कुछ रोग ऐसे होते हैं जो संक्रामक रोग होते हैं, कम्युनिकेबल होते हैं। ठीक है, तो वो रोग कैसे फैलते हैं, कौन-कौन से उसके कारण होते हैं, तो ये उसके कुछ कारण मैंने आपको बताए हैं। जो रोग फैलते हैं वो हैं जीवाणु से, विषाणु से, फफूंद यानी फंगस से, प्रोटोजोआ जो रोगों को फैलाते हैं। मेनली पेपर में जो पूछा जाता है वो आपको कुछ DISEASE दे देते हैं और पूछते हैं कि इसका मुख्य कारण क्या है, जीवाणु, विषाणु, फफूंद, प्रोटोजोआ। ठीक है, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस और प्रोटोजोआ। आपको चार ऑप्शन दे देंगे और आपको ये पहचानना होता है कि कौन सी DISEASE किस कारण से होती है, उसका जो मेन कॉज है वो क्या है। यहाँ पे मैंने कुछ डिसीजेस बताई हैं, ये सभी जो DISEASE हैं बहुत कॉमनली पूछी जाती हैं एग्जाम्स में। और kvs prt की अगर मैं बात करूं, आपका जो NCERT है वहीं से मैंने इसको प्रिपेयर करके मैं इसको डिस्कस करने वाला हूं और बहुत कॉमन है, इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि बाहर आपसे पूछ सकता है, ना ही इससे ज़्यादा बाहर पूछा जाएगा। ये सभी डिसीजेज हैं, ये COMMON DISEASES हैं, इनका या तो आपसे कोई सिम्टम्स पूछ सकता है कि मान लीजिए किसी को बहुत पतले दस्त हो रहे हैं, ठीक है, तो उसको कौन सा रोग हो सकता है। ठीक है, तो इस तरह के कोई भी इनसे सिम्टम्स से रिलेटेड कुछ भी आपसे इसमें पूछा जा सकता है। ठीक है, तो एक एक करके इसको डिस्कस करेंगे और आज की वीडियो में मैं सिर्फ इतना ही आपको बताऊंगा कि बैक्टीरिया कॉज हमारी डिसीजेस कौन सी हैं, वायरस कॉज कौन सी हैं, फंगस कॉज कौन सी हैं, प्रोटोजोआ कौन सी हैं। ठीक है, तो बात करते हैं अगर अपनी पहली DISEASE के बारे में, तो जीवाणु से कौन-कौन से रोग होते हैं हमारे बैक्टीरिया से, वो है हैजा, टीबी, कुकुर खांसी, प्लेग, डिप्थीरिया, टाइफाइड, टिटनेस और निमोनिया।
ये रोग आप जो है, जितने भी ये रोग मैंने इसमें बताए हैं, आप इन्हें लिख लें, अच्छे से याद कर लें। मान लीजिए आपसे पूछ लिया कि कोई तीन रोग आपको दे दिए, कुकुर खांसी, प्लेग, डिप्थेरिया और आपको एक दे दिया पीलिया, और आपसे पूछ लिया कि इनमें से कौन सा रोग बैक्टीरिया से नहीं होता है या जीवाणु से द्वारा नहीं फैलता है, तो इसका आंसर आप बता सकते हैं। ठीक है, बात करते हैं अब, चलिए पहले रोग के बारे में बात करते हैं, हैजा। हैजा दूषित पानी पीने से, कंटेमिनेटेड वाटर पीने से या खाना खाने से, ठीक है, ये हैजा होता है। टीबी, कुकुर खांसी, प्लेग, डिप्थीरिया, टाइफाइड, टाइफाइड जो कि एक आंत का एक रोग है। टिटनेस, टिटनेस आपको कहीं से भी हो सकता है क्योंकि हमारे एनवायरनमेंट में बहुत सारे ऐसे बैक्टीरिया हैं, मिट्टी से, किसी कहीं चोट लगने से आपको हो सकता है। निमोनिया जो है अधिकतर ये बच्चों को होता है, जब हमारे एनवायरनमेंट में जो बैक्टीरियाज होते हैं वो सांस के द्वारा आपके फेफड़ों में चले जाते हैं तो उनमें पानी भर जाता है, अधिकतर बच्चों को होता है, आपने सुना होगा निमोनिया हो जाता है बच्चों को। तो आप लोगों को फिलहाल तो इतना ही याद रखना है कि जो बैक्टीरिया कॉज हमारे जो डिसीजेज हैं वो कौन-कौन सी हैं। ठीक है, दोबारा रिपीट कर देता हूँ, हैजा, टीबी, कुकुर खांसी, plague, diphtheria, typhoid, tetanus, pneumonia. ठीक है, कुछ लोग इसकी ट्रिक्स भी बताते हैं, लेकिन वो ट्रिक मैं भी बता सकता हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा हो जाता है, मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लिया है। जो आपके एनसीईआरटी में गिवन है, जो आपकी सिक्स टू टेंथ की एनसीईआरटी है, उसमें जो रोग दिए गए हैं वो सिर्फ यही हैं। ठीक है, तो इससे बाहर आपसे नहीं पूछा जाएगा। आगे बात करते हैं वायरस। जो वायरस से जो जो रोग होते हैं, विषाणु द्वारा जो रोग फैलाए जाते हैं वो कौन-कौन से हैं। पहला है चेचक, पीलिया, hepatitis, polio, dengue, AIDS, corona, rabies. ठीक है, यहाँ पे एक क्वेश्चन याद आ रहा है मेरे को, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि एलिसा टेस्ट जो होता है वो किसके लिए किया जाता है। एलिसा टेस्ट, तो एलिसा टेस्ट जो होता है वो एड्स का पता करने के लिए किया जाता है। ठीक है, और डेंग, एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि डेंगू का वाहक कौन सा है, डेंगू किसके द्वारा फैलाया जाता है, डेंगू डिसीज जो है वो किसके द्वारा फैलाई जाती है, एडीज एजिप्टिया जो मच्छर होता है। यहाँ पे मैं लिख देता हूं एडीज एजिप्टिया जो मॉस्किटो होता है उसके द्वारा डेंगू मच्छर फैलाया जाता है। एडीज मच्छर लोग कह देते हैं सामान्य भाषा में, लेकिन इसका पूरा नाम है एडीज एजिप्टिया। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए जीवाणु और विषाणु में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन आपको रहेगी। ठीक है, फफूंद में आपको ज़्यादा नहीं होने वाली। फंगल जो इन्फेक्शन होते हैं जैसे कि उसमें दमा है, गंजापन, दाद, एथलीट फुट। एथलीट फुट जो एक रोग होता है उसमें जो पैरों की उंगलियों के बीच में वो हल्की सी गलना चालू हो जाती है, ठीक है। तो पैरों की उंगलियों के बीच में, इसलिए इसको एथलीट फुट कहा जाता है, इस रोग को एथलीट फुट के नाम से। तो ये फंगल इन्फेक्शन की वजह से होता है, फफूंद की वजह से होता है, ठीक है। आपने सुना होगा रिंग वॉर्म, दाद जो हो जाते हैं, उसका मुख्य कारण जो है ये फंगल इन्फेक्शन ही होता है। तो आपको जो कंफ्यूजन रहने वाली है वो इन दोनों में होगी, तो आप इन दोनों को ध्यान रख लीजिए। ये दो बहुत सामान्य से हैं, प्रोटोजोआ, जैसे कि प्रोटोजोआ से दो ही लिए मैंने, मलेरिया और पायरिया, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन मेरे को यहाँ पे ध्यान आ रहा है कि मलेरिया रोग जो है वो कौन से मच्छर के द्वारा फैलाया जाता है? मलेरिया रोग जो फैलाया जाता है वो फैलाया जाता है फीमेल एनोफिलीज, जो मादा मच्छर होती है उसके द्वारा फैलाया जाता है ये, ठीक है। तो ये चारों कैटेगरीज जो हैं आपसे पूछी जाने वाली हैं, इस तरह से पूछी जाती हैं एग्जाम्स में, तो इसीलिए मैंने इसको वीडियो को बनाने का बहुत इंपॉर्टेंट था। और सबसे ज़्यादा अगर मैं बात करूं तो जीवाणु और विषाणु के बारे में पूछा जाता है, ठीक है। आगे की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ये सब बिल्कुल डिटेल में हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा डीपली तो नहीं, जैसे कि जो जो कॉमन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो हम आपसे पूछेंगे। चलिए मैं आपको एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा हूँ कि भारत देश को पोलियो मुक्त, ठीक है, वो कब किया गया था, कब अनाउंस किया गया था कि हमारा देश जो है वो पोलियो से पूरी तरह से मुक्त हो गया है? तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ठीक है। चलिए धन्यवाद आप सभी का। और आज थोड़ा सा बिजी था, लेकिन हाँ हम इस पूरे सिलेबस को पूरे कंप्लीट करेंगे। KVS prt का अभी हमारे पास काफ़ी समय है, मार्च अप्रैल में भी vacancy आती है, तो हम आराम से अपने सिलेबस को कंप्लीट कर लेंगे।